मुस्लिम भाई हूँ तो सवाल कर सकते हैं सलाम अलेकुम जाकिर भाई मेरा नाम तुशार शहा है मैं जैन गुजराती हूँ सर मैं सिविल इंजिनियर हूँ कॉमर्स ग्रेजियर्ट हूँ और एंबीए की डिग्री होल्ड करता हूँ और पूर्णा में ऐसे प्रमोटर बिल्डर काम करता हूँ सर मुझे आपके बारे में हमारे एक मुस्लिम फ्रेंट के तुरू मालूम पड़ा उन्होंने आपका एक सीड़ी मुझे दिया जो के वेज और नौन वेज के उपर आपका डिबेट था सर और वो आपने जहिन लोगों के साथ किया था और मैंने देखा और मुझे बहुत अच्छा लगा सर और मैं तब से आपका फैन हुआ तकरिबन पांच साल पहले उसके बाद मुझे आपसे जादा से जादा जानकारी कैसी मिले ये मैं खोज रहा था तो मुझे QTV की बज़र मैं पता चला और मैं आपको QTV पे देखना चालू करा दिया सर उसके बाद में तो हमारी लोटरी ही लग गई पीस टीवी चालू हुआ सर पीस टीवी तो 24 घंटे चलना चालू हुआ और सर मैं यहां ब्रेक लेके बोलना चाहूंगा कि जितने भी जैन प्रिंसिपल्स है या जो भी राइट सर रितियोल जैन लोग फालो करते है यह बचपन से लेके आज तक मैं समझने में फेल रहा हूँ सर एक भी उनका प्रिंसिपल मुझे लॉजिकली एकसेप नहीं हो रहा है सर अन दे कॉंटररी इसलाम के जितने भी प्रिंसिपल मुझे मालूम पड़े जो के आपके त्रू मालूम पड़े 99.99% एकसेप्ट हो रहे है ओ भी लॉजिकली सर तो यहाँ दूसरी बात ऐसी हो रही है कि पीस टीवी के बारे में मैं थोड़ा आपकी पर्मिशन से बात करना चाहूंगा मेरी एक रिक्वेस्ट है आप से कहना है टॉक सर सवाल थोड़ा मुक्तसर करें यहाँ जो मुक्तसर यह नहीं असल में क्या है बहुत सारे बाई खतार में खड़े हुए हैं बहने भी हैं सब को मौका दीजिए जाकिर साब को सुनने का इसलिए प्लीज आप पहले अपने टॉपिक पर आजए आप क्या कहना चाहते हैं सर पता है मुझे मैं तीन दिन से नंबर लगा रहा हूँ आज नंबर लगा है सर तीनों दिन का बदला वस्लू कर रहे हैं जी नहीं सर मुझे कुछ पीस टीवी के बारे में बात करना है मुझे बात करने के मोका दिया जाए सर ऐसा हुआ है कि पीस टीवी से मुसल्मान लोगों को तो बहुत फाइदा हुवता नजर आ रहा है लेकिन उससे कही जाएदा फाइदा इसलाम के बगर जो मजब है उनको होता नजर आ रहा है सर इसका कारण मुझे जो द्यान में आ रहा है ये है कि इस टीवी तुरू बगर इस्लामिक मधब की जो किताबे हैं उस पे रोष्णी डाली जा रही है सर और उन लोगों को ये मालूमात मिल रही है कि उनके बुनवादी वसूल क्या है उनके प्रिंसिपल्स क्या है और आज जो नौन मुस्लिम लोग है उनमें एक हिम्मत आ रही है कि वो उनके सोक और धरम गुरू को सवाल पुछने की ताकत रख रहे है कि जो कुछ हम सुन रहे है ये सही है है क्या ये पुछने की हिम्मत आ रही है सर और ये हिम्मत थोड़े दिन में बहुत बढ़ जाएंगी सर इसे रोकना आप मुश्किल है अब यहां पर प्रॉब्लेम ये आती है कि ये मेरी कंप्लेंट है सर ये हम जो एरिया में रहते है वहां पीस टीवी काफी महिनों से बंध है अभी चलाने वाले भाई जो है ये मुसल्मान है और उनके अंडर में जो एरिया हाता है वो पूरा ही मुस्लिम एरिया है सर अब उन्हें प्रॉब्लेम क्या है समझ में नही रहे फैषन तीवी 24 गंडों चला रहे ट्रैंद 24 गंडों चला रहे और हमने उन्हें काफी रिक्वेस्ट की इमेल बेजे नोटीस बेजी पिर भी कोई उसमें बद लाओ नहीं आ रहा है थीज土 इवी चल नहीं रहा ह Twin exhaust करनी एज को आप वह भाइसे बात करें और उन्हें कए कि पीस टीवी चलाने में आपकी प्रॉब्लम क्या है, क्योंकि कल एक भाई नहीं elख की लेकिन खुलके बात नहीं कि आपने उने कहां कि आप एक 56-जार की डीश्ट करो पीस टीवी चल जाएगा सर 5-6,000 की डीश चला लगाने वाले की ताकत पुना में 500 लोग रहेंगे, 5000 लोग रहेंगे लेकिन पुना में बहुत गरीब लोग है जो कि ये अफोर्ड नहीं कर पाएंगे और उनका हक है कि ये पीस टीवी देखें करके तो मेरी आप से एक request है कि आप वो भाई साब का problem क्या है वो देखें और पीस टीवी चालू करने के लिए request करें और अब मैं सीधे अपने सवाल पर आता हूँ सर जैसे मैंने कहा कि जैसे मैंने कहा कि जैन लोगों का एक भी principle लॉजिकली मेरे समझ के बहार है और इसलाम के जितने प्रिंसिपल मैंने सुने है 99% प्रिंसिपल मुझे लॉजिकली एकसेप्टे सर जो एक प्रिंसिपल में थोड़ी गडबडाट है वो मैं आपसे पूछने जा रहा हूं सर अगर मेरे से कोई गलती हुई तो प्लीस संबाल लेना सर मुझे तो मेरा यह है कि we are every human being is born with free will and we are here to test for the life to come hereafter यह एक प्रिंसिपल है सर मुझे एकसेप्ट है मुझे कोई का इसमें यह नहीं है दूसरा प्रिंसिपल है सर तकदीर का जहां मुझे थोड़ी गड़बड हो रही है तकदीर का प्रिंसिपल जो मैं समझ रहा हूं और जो मैंने सुना है वो यह है कि जो अलाने लिखा है करके आप कर रहे हो यह जुमला गलत है आप जो करने वाले हो वो अल्ला को मालूम है करके अल्ला ने रिखा है I hope I am right sir तो sir अगर जब free will का जो principle है तो ये तो इसके साथ टैली हो रहा है sir जबके मैं देख रहा हूँ free will आप जो करने जा रहे हो यह निकि मुझे free will तो है करने में ये principle टैली हो रहा है अब रहा principle test का अब जब अल्ला ने हमें यहां test के लिए भेजा है तो आप यहां कह रहे हैं कि आप जो करने जा रहे हो वो अल्ला को already पता है और उन्होंने लिख के रखा है तो मुझे ये समझ में आ रहा है कि हम अखरत तक क्या करने वाले है यानि सब लोग जो जो है क्या करने वाले है ये अल्ला को पता है ये end result अल्ला को पता है ऐसा मुझे लग रहा है बिल्कुल सही I'm glad sir जो मैं समझ रहा था सही समझ रहा था अब यहां बात यहां आ रही है अगर वर्ल्ड कप क्रिकेट का रिजल्ड मुझे अगर फाइनल रिजल्ड मालूम है तो पूरा वर्ल्ड कप मुझे देखने की जहुरत क्या है बहुत अच्छा सवाल लगता है कि आप बहुत पीछ टीवी देखते हैं आप भी देखता हूं sir आपने जिस तरीके से तकदीर को शॉट में कहा बहुत कम मुसल्मानिया कह पाएंगे मुसल्मान को भी ये प्रॉब्लम में तकदीर क्या है मैच करने का के फ्री विल और तकदीर बहुत कम मुसल्मान कह सकते और आपने इतने बड़े मजमे में कहा मैं आपको कॉंगलाइग लिट करता हूँ आपका आखरी सवाल था कि अगर अल्ला को पता है सर अगर मैं तो बनिया हूँ मुझे मालूम पड़ा है कि इस्लाम एक्सेप करके मुझे स्वर्ग मिलेगा या नर्क मिलेगा कुछ नकुछ तो मिलना पका है अब ये सब खेल में अल्ला को क्या मिल रहा है ये मैं जानना चाहता हूँ बहुत अच्छा सवाल ये दूसरा सवाल है मेरा दोनों सवाल का जवाब दूँगा तीसरा मत पूछ ये तो लोग मुझे कहेंगे का मैं इपना इंसा फिकर रहा हूँ आप देना चाहे दे सकते नहीं देना चाहे नहीं दे सकते सर हमारा फैसला कैसा होना है ये तो मुझे पता चल गया कि डूज और डोंस कुरान में लिखे फॉलो करो आपका फैसला हो जाएगा लेकिन जो जानवर एनिमल्स जो है इनका फैसला अला कैसे करने वाले ये मुझे जानने की किरा सुटिए आप देना चाहे दे सकते नहीं दिया अपने बिलकुल सही क्या तकदीर के बारे में आप पीश टीवी देख रहे हैं आपके जो तीन सवाला थे पहला सवाल तक अल्ला जब जानता है ये सब होने वाला तो ये खिलवार क्यों होता ने कड़ पुतलियां जब अल्ला ताला सब जानते है तो हम लोग क्यों ये रचारे ड्रामा डायरेक्ट क्यों ने मुझे जन्नत में जालता है डायरेक्ट क्यों ने दोजक में जालता है बहुत अच्छा सवाल सबसे पहले ये सवाल कि अगर अल् जन्नत में डाला ये आदमी बुरे काम करने वाला है जोजक में डाला और डायरेक अगर दुनिया में आने के बिला जन्नत में डालेंगा जन्नत में डालेंगा जन्नत में वाला तो एतराद ने करेंगा दोजक में डालेंगा आप मुझे दोजक में क्यों डाल रहे मैंने क्या आपके आँख, आपके हाथ, आपके हर जिसम के अंग अंग आपके फेवर और खिलाफ में गवाई देंगे, आपके आगे सब कुछ पष्ट रहेंगा, तो आप अल्ला से ये नहीं कहेंगे, कि आप मुझे दोजक में क्यों डाल रहें, आप कहेंगे मुझे और एक मुँका द करने वाला है, अगर डारिक बोलेगा, नो टेस्ट, आपको पास क्या, आपको फेल क्या, पास करने वाला इतराज ने करने वाला बोलेगा, और आपने फेल क्यों किया, अरे आप तो भुद्दू है, आपको लेकर फेल क्यों किया, इसलिए टेस्ट लेता है, अल्ला ताला जानता है लेकिन आप उस पे एतराज ने का आखरत में इसले टेस्ट ले रहा है। नमबर दो, अल्ला को फाइदा क्या है? अल्ला को शैतान ने उसको चैलेंज किया था, कि मैं तेरे बंदे को भड़का हूँगा। चैप नमर सेवन में लिखा गया है, तो अल्ला कहता है का, मेरे बंदे को तु भड़का सकीगा ही यह नहीं, जो मेरे बंदे ने उसको भड़काएगा। इबलीज कहता है, मेरे पनिश्मिन को डिले करो, इनसान को फ्री विल है, उनको खुश हो रही कि बाकी जो लोग है, आपका तीसरा सवाल भी इसमें आता है जो फरिश्टे उनको चोईस ने जो अल्ला कहता है मानना ही पड़ता है जानवर को फ्री विल नहीं है जो अल्ला तरह कहेंगा जानवर करेंगा फ्री विल नहीं इनसान एक ऐसी मखलुक है ऐसा क्रेशन है जिसके पास फ्री विल है इसलिए उसे खुशी होती है का मैं फ्री विल देने के बाद ये इनसान मेरी इबादत कर रहा है आनसान नमबर टू आनसान नमबर तीन ये टेस्ट जानवरों के लिए नहीं है जानवर के लिए टेस्ट ने सिर्फ इनसान के लिए और जिन के लिए जानवर अगर किसने भी कोई गलत किया एक जानवा ने दूसरे जानवर को खिलाफ कुछ सिंग मारी तो आखरत के दिन पे उसका बदला लिया जाएगा और उनकुक अखतम किया जाएगा इन्नों स्वर्ग और नर्क में नहीं जाएंगे इन्सान सबसे बहतरी मखलुक है सबसे अच्छा क्रियेशन है सिर्फ वो जन्नत दादोजक में जाएंगे और सवाल के पहले जो अपने पुछा था कि वो मुस्लिम आपरेटर पीस टीवी नहीं दिखा रहा है हम क्या करें आप बिल्कुल सही कह रहें कि मुसल्मान से जादा गैर मुसल्मान को फाइदा हो रहा है इसलिए वो मुसल्मान टेलेविजन नहीं दिखा रहा है और मैं कहता हूँ ना कुछ लोग नाम के मुसल्मान रहते पैसे के रहते वो बाकी चैनल शायद उन्हें पैसा देते हम किसको पैसा देते ने हम ना पैसे ते किसी को खरीते ना किसी को इसलाम फैलाते ना चैनल को पैसा देते God TV जो Christian चैनल है इंडिया में हर साल 28 क्रोर रुपीज दे है 28 क्रोर 28 क्रोर वो बजट भी ने सिर्फ इंडिया में दिखाने के लिए हम पीस टीवी बोलते हमारा अमन का टीवी हम आपको एक रुपया देंगे ने दिखाने का दिखाओ नहीं बॉइकट्ट करो उनको बॉइकट्ट करो आप परचा निकालो जो पीस टीवी नहीं दिखाता है हम बिल्डिंग में एक बिल्डिंग में डिश लगाओ एक डिश का खर्टा 5,000 है वायर दो वायर का 100 रुप्य और या 200 रुप्य और 600 रुप्य और साड़े 5000 में 10 लोग देख सकते एक आदमी कितना देंगा 500 रुपिया आप जो केबल आपटर को फीज दे रहे ना 500 रुपिया 300 रुपिया वो भी बद दो चाहिए हमारा फ्री चैनल है 5000 रुपिया खर्चा करो 1000 रुपिया वायरिंग के लिए 6000 में 10-15 लोग देख सकते 600 रुपिया 300 रुपिया खर्चाएंगा और मैं कहता हूं कई लोग ने खुद का केबल शुरू किये ये मुसलमान नहीं दिखा रहा आजीब बाते आप हमारा केबल दिखाते ने बोलते पुलीस पर्मिशन देती ने कि आज आपको पुलीस पर्मिशन मिली चुप हो गया फिर भी मैंने का मैंनेजर से दिखाने दो अल्ला उसको हिदायत दे दिखा रहा है कि अब लाइफ तेलिकाद दिखाने का है लाइफ तेलिकाद सो और डिफिकल्ट है पीछ ट्रीवी पे सब हेरिड होता है यहां कोई गलत चीज कह दिया तो सब लोगो सुने में आएगा तो पीछ ट्रीवी पे तीन चार बार देखा जाता है कुछ गलत ने कोई किसी के खिलाब बात नहीं कर रहा है लाइफ में तो कोई भी बात कर सकता है फिर भी मैं सिर्फ दुआ कर सकता हूँ कि अल्ला इस मुसल्मान को हिदायत दे और आप से दर्कास कर सकता हूँ कि आप शुरू कीजिए आपके साथ और लोग आपका साथ देंगे और इन्शाला इसे लोग का केबल चैनली बंदो जाएगा फिर सर मैं कोशिश करूंगा सर और मैं दुआ करता हूँ कि आप जैसा कहा कि पांच साल से आप में तक्रीर सुन रहे हैं और आपको लगा के आप जो कहते हैं धर्मों में गलत बाते होती है और ये मेरा हमेशा कहना है हर धर्म के ठेकेदार से कहो ये बास सबूत से पेश करो चाहे हिंदु दर्मों, जैन दर्मों, इसाय दर्मों ये इसलामों सबूत पेश करो, खुरान में लिकाए के ने, हदिस में लिकाए के ने और मैं दुआ करता हूँ कि आल्ला आपको हिदाद दे आपको सही रास्ता दिखाए और अमन का मजब कबूल करने के लिदाद दे खुशिश करता हूँ था एक क्यों सर खवातिन के हिस्से में अगर कोई